हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे Dixon technology and Amber enterprises के बारे में। ये दो कंपनियों से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्रेकिंग न्यूज़ आए हैं, वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। एंड amber enterprises और डिक्सन टेक्नोलॉजी के अंदर न्यूज़ को क्यों अंडरस्टैंडिंग करना चाहिए, क्योंकि ये दोनों भी स्टॉक ऑलरेडी दोस्तों काफ़ी बड़े करेक्शन में है एंड इनके अंदर जो भी न्यूज़ आ रहे हैं वो क्या इनके अंदर ग्रोथ लेकर आने वाले हैं या यहाँ पर और गिरावट लेकर आ सकते हैं, वो भी यहाँ पर हम देखते हैं क्या क्या हो रहा है और कैसे हमें इस अनसर्टेनिटी वाले मार्केट में ये दो कंपनियों के अंदर परफॉर्मेंस कौन सा डिसाइड कर कर आगे चलना चाहिए, वो यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट में बताना किसी कंपनी के बारे में क्वेरीज या क्वेश्चन आपके माइंड में हो तो। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर डिक्सन टेक्नोलॉजी के परफॉर्मेंस को देखें तो इसने फ्राइडे के दिन एक अच्छा खासा कमबैक दिखाया है दो ढाई परसेंट का, और ऑलरेडी ये स्टॉक को आप देखें तो बहुत बड़े करेक्शन में चल रहा है पिछले कुछ समय से। और आपको यहाँ पर जैसे एक साल का चार्ट पैटर्न देखने पर तो पता चल जाएगा, ये ऑलमोस्ट देखिए यहाँ पर चालीस प्रतिशत पूरा राउंड फिगरली चालीस प्रतिशत डिस्काउंट में है। और भी यहाँ पर अगर इसके डिटेल्स को देखें तो देखिए चालीस से भी ज़्यादा, यानी कि करीब हम कह सकते हैं कि आधे दाम पर आपको डिक्सन टेक्नोलॉजी का शेयर अवेलेबल है। अभी मैं ये बता इसलिए रहा हूँ कि काफ़ी निवेशक के माइंड में तो ये सवाल आता है कि सर खरीदे क्या, तो उनको ये पता होना चाहिए कि क्या चल रहा है और कंपनी किस तरीके से अभी करंट सिचुएशन में चल रही है। एंड amber enterprises की भी बात करें, ये भी स्टॉक बहुत बड़े यहाँ पर अच्छे खासे जो फिफ्टी हाई के जो लेवल से देखिए अभी कहाँ पर आ गया है, इसके अंदर भी ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव परसेंट की गिरावट हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो आप यहाँ पर नज़र रख सकते हैं, देखिए फोर्टी फाइव क्यों, ये तो फोर्टी फाइव से भी आगे बढ़कर फिफ्टी परसेंट के करीब आ गया। बोले तो ये दोनों भी पूरी तरीके से आधे प्राइस में मिल रहे हैं। अभी यहाँ पर हम बात करते हैं कि इनके अंदर हो क्या रहा है और क्यों करेक्शन वगैरह दिखाई दे रहे हैं। तो देखिए किसी भी कंपनी के अंदर अगर बहुत से निवेशक शेयर खरीदते हुए आगे बढ़ रहे हो तो उसके अंदर तेज़ी आती है, और बड़े निवेशक बेचकर जा रहे हो तो उसके अंदर गिरावट आना स्टार्ट होती है। तो करीब यहाँ पर five thousand nine hundred crore rupees के यहाँ पर शेयर बेचे गए हैं। देखिए अभी इसके अंदर कोई एक कंपनी नहीं है, इसके अंदर जितने भी ड्यूरेबल स्टॉक्स है, जो कंज्यूमर ड्यूरेबल आप सभी को पता है, जिसके अंदर डिक्सन टेक्नोलॉजी, amber enterprises है और भी अदर कंपनीज है, उनके बारे में बात करेंगे। और उसके पीछे रीज़न क्या है, देखिए ये जो यहाँ पर बेचकर जा रहे हैं लोग, उसके अंदर इनके जो कॉस्ट है वो हाई हो गए हैं, मार्जिन वगैरह बीट हुए हैं बहुत से अलग अलग इनके रिजल्ट के बारे में भी यहाँ पर डाउन परफॉर्मेंस था बोलकर भी बहुत से स्टॉक के अंदर करेक्शन हमें दिखाई दिया है। अब यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि जो फॉरेन investors है उनके तरफ से बहुत बड़ा आउटफ्लो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जो भी यहाँ पर निवेशक इसके अंदर खरीदारी कर कर अब तक बैठे थे। आठ मेजर स्टॉक है दोस्तों जिनके अंदर हमें निगेटिव रिटर्न देखने को मिले हैं और करंट फाइनेंशियल ईयर में वो काफ़ी वीक देखने को मिले हैं लॉसेस के अंदर भी। अभी यहाँ पर मैं उनके नाम वगैरह भी बताता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं electronic appliances, Amber enterprises and Dixon technology, ये भी यहाँ पर काफ़ी प्रेशराइज रहे हैं। बट आने वाला समय देखिए इनके लिए ऐसा नहीं रहेगा, ये बात भी आपको समझना है। खाली मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या चल रहा है और किस तरीके से यहाँ पर जब एफ आई एस बेचते हैं तो करेक्शन भी आते हैं। और अभी यहाँ पर आपने देखा भी होगा इनके जो रिजल्ट थे क्वार्टर थ्री के, उसका हमें काफ़ी तेज़ी से इम्पैक्ट देखने को मिला। और ये देखिए मार्च जो अभी रिजल्ट अभी यहाँ पर आपने देखे होंगे पिछले, उसके अंदर कंपनियों ने कैसी ग्रोथ दिखाई थी वो भी आपको नज़र आती होगी। और कंज्यूमर ड्यूरेबल के अंदर कौन से कंपनीज आते हैं वो तो आपको बताना ज़रूरी है। Amber enterprises, Havells, Blue Star, Dixon technology. यहाँ पर दोस्तों जो सिचुएशंस हमें यहाँ पर नज़र आ रहे हैं डिक्सॉन टेक्नोलॉजी के अंदर और अंबर एंटरप्राइजेस के अंदर, उसके पीछे रीज़न यही है कि बड़े जो एफ आई एस है, जो बड़े निवेशक होते हैं, उनके तरफ से हमें काफ़ी ज़्यादा सेलिंग नज़र आती है। यहाँ पर मार्केट से होते हुए करीब 5,900 करोड़ का यहाँ पर माल बेचा गया है कंज्यूमर ड्यूरेबल के अंदर। अभी यहाँ पर आपको एक इम्पोर्टेंट बात समझना पड़ेगी कि ये जो करेक्शन है उसके पीछे रीज़न क्या है और एफ आई एस ने शेयर क्यों बेचे। तो इनके निगेटिव रिटर्न पिछले एक साल से निगेटिव रिटर्न दिए हैं और करंट फाइनेंशियल ईयर में भी इनके यहाँ पर डबल डिजिट वाले लॉसेस दिखाई दे रहे हैं। ये दो रीज़न की वजह से ही इनके तरफ से 5,900 करोड़ के शेयर बेचे गए हैं। तो आप समझ रहे हैं क्या क्या हो रहा है और आपको ये जो लॉसेस दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर आप यहाँ पर अच्छे खासे लॉस में आ गए हो, जैसे कि स्टॉक करेक्ट हो गए और आपका पोर्टफोलियो भी वैसा ही है, तो आप ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना, क्योंकि इतने सारे लॉस में बेचने की ज़रूरत नहीं है। ये कम बैक करेंगे, इन्फ्लेशन का प्रेशर है बोलकर ही करेक्शन है, अदर कोई बड़ा रीज़न इनके फंडामेंटल में कोई वीक पॉइंट नहीं है, ना कंपनियों में कोई गड़बड़, सिर्फ सिचुएशन का ही इनके ऊपर चैलेंज आया है और उसी को ये फेस कर रहे हैं। तो आप आगे बढ़ सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। अभी लास्ट डिसीजन आपके रहेंगे, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू मैंने रखा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, आगे आपको इसके अंदर एवरेज करना है तो एवरेज कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हो तो ज़रूर इसके बारे में सोचिए, क्योंकि कंपनी में वैल्यू है और बार-बार ये इतने अच्छे प्राइस पर अवेलेबल कभी नहीं होंगे, क्योंकि ये एक ना एक दिन तो कम बैक करेंगे, इसमें कोई डाउट भी नहीं है। Thank you so much.